अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है Asif Khan. आपके लिए लेके आए हैं तीन मरले का ये डबल स्टोरी मकान, बहुत अच्छी लोकेशन पे, हॉट लोकेशन पे, बहुत अच्छी प्राइस पे है। तो पूरी वीडियो देखें इन्फॉर्मेशन के लिए और आप ये मकान ले सकते हैं Government Loan program के तहत।
ये आपको तीन मरले का ट्रिपल स्टोरी मकान दिखाया जा रहा है। इसका फ्रंट एलिवेशन आप देख सकते हैं, इसमें रॉक वॉल किया गया है और 25 फीट रोड के ऊपर है। मकान में जाने से पहले मैं बता दूं कि इसमें लाइट इस वक्त नहीं है। और ये आप देख सकते हैं दो डोर्स हैं, आप रेंट आउट भी कर सकते हैं, सेपरेट डोर्स हैं, सेपरेट अप्रोच है। और ये हम इंटर होते हैं तो ये काफ़ी लार्ज साइज़ का आपको गैरेज मिल रहा है, इसमें एक बड़ी गाड़ी भी इजीली पार्क हो सकती है। आप ये लेफ़्ट साइड पे अभी आपको दिखाते हैं, ये एक डोर है जिसको आप बंद कर लें, क्लोज़ कर लें तो ये आपका ग्राउंड फ्लोर बिल्कुल सेपरेट हो जाता है और फर्स्ट फ्लोर बिल्कुल सेपरेट पोर्शन बन जाता है। तो अगर आप दोनों फ्लोर्स यूज़ करना चाहते हैं तो ये आप दोनों यूज़ कर सकते हैं डोर ओपन करके। ये आपको एक Powder Room भी दिखा देते हैं जो गराज में दिया गया है। ये आप देख सकते हैं टाइल्स हैं, बेसन, और ये आप सब ये ये आपको जो है वो एक Powder Room मिल रहा है। यहाँ से इंटर होते हैं, ये आपको एक Living Room मिल रहा है। Living Room के साथ ही आपको लेफ़्ट साइड पे Kitchen मिल रहा है। Kitchen में आप देख सकते हैं रेड कलर की कैबिनेट है और ग्रे कलर की कैबिनेट है। आप देख सकते हैं कि यहाँ पर शेल्फ में पत्थर लगा हुआ है और सामने की तरफ टाइल्स लगी हुई हैं। ये ग्रे कलर्स की कैबिनेट है। आपको विंडो भी मिल रही है जो गराज में ओपन हो रही है Ventilation के लिए। अच्छे साइज़ का ये Kitchen डिज़ाइन दिया गया है। और ये एक बेडरूम है। बेडरूम के अंदर इंटर होते हैं तो सामने आपको Ventilation एरिया नज़र आ रहा होगा। घर में पत्थर लगाया गया, टाइल नहीं लगाई गई। थ्रू आउट घर में पत्थर है, सिर्फ आपको टॉयलेट्स में तो टाइल्स मिल रही हैं। ये आप देख सकते हैं कि एक अटैच बाथ है। ये सामने आपको थ्री सेक्शन में एक लार्ज कैबिनेट मिल रही है और आप इसका फ्लोर वो रूफ भी देख सकते हैं, फॉल सीलिंग डिज़ाइन देख सकते हैं। ये आपको Ventilation के लिए विंडो मिल रही है, ओपन एरिया है Ventilation के लिए, जहाँ पर मोटर लगी हुई है पानी की और दो टैब्स आपको नज़र आ रहे हैं हॉट और कोल्ड वाटर के, और साथ आपको गैरेज वो गीज़र के पॉइंट्स भी नज़र आ रहे हैं।
अच्छे साइज़ का ये मकान है। आप गवर्नमेंट के लोन के तहत भी ये ले सकते हैं, वज़ीर आज़म के लोन प्रोग्राम के तहत भी ले सकते हैं। और अगर आपको हमारी ज़रूरत है तो हम आपको थ्रू आउट इसमें हेल्प कर सकते हैं कि आप ये मकान कैसे ले सकते हैं। बैंक बैंक की तमाम प्रोसेस आपको समझा दिया जाएगा। अभी हम फर्स्ट फ्लोर पे आ रहे हैं। फर्स्ट फ्लोर पे जैसे हम आते हैं, ये एक स्टोरेज प्लेस मिल रही है हमें। इसके साथ ही हमें यहाँ पर एक Kitchen मिल रहा है। सेम कम्बिनेशन है, ग्रे एंड रेड कलर के कैबिनेट हैं, टाइल्स और वही मार्बल वगैरह शेल्फ पे लगा हुआ है। आप फॉल सीलिंग डिज़ाइन भी देख सकते हैं। अब हम आपको Living Room में लेके चलते हैं। ये साइड पे आपको पहले दिखा दें कि ये इसका कॉरिडोर है। ये अगर आपने मज़ीद ऊपर जाना है रूफ़ की तरफ तो यहाँ से आप जा सकते हैं। ये वेंटिलेशन के लिए विंडो भी मिल रही है आपको। ये टीवी लॉन्च है इस कमरे, इस घर का फर्स्ट फ्लोर का ये टीवी लॉन्च है जिसमें मल्टीमीडिया वॉल है, कैबिनेट्स दिए गए हैं और जिसको आप रूम भी बना सकते हैं। एक बेडरूम ये है जिसमें आपको वेंटिलेशन के लिए सामने विंडो मिल रही है। अच्छे साइज़ का बेडरूम्स हैं और ये एक अटैच बाथ है, आप ये भी देख सकते हैं, एक अटैच बाथ है। और अब हम आपको लास्ट फ्लोर पे लेके जाते हैं, टॉप फ्लोर पे। तो टॉप फ्लोर की तरफ चलते हैं। आप देख सकते हैं अच्छा बना हुआ ये मकान है, क्वालिटी वर्क किया गया है, टवीरा पत्थर लगाया गया है, मार्बल्स टवीरा का मार्बल लगाया गया है स्टेयर्स पे। घर में ये हम एक ऊपर आते हैं तो ये एक बेडरूम हमें ये मिल रहा है। फॉल सीलिंग डिज़ाइन आप देख सकते हैं इसमें, और ये सामने विंडो मिल रही है। विंडो से मैं आपको यहाँ का सोसाइटी का व्यू भी दिखा देता हूँ। ये टेरेस है इस घर की, ये आप देख सकते हैं कि फुली पॉपुलेटेड ये सोसाइटी है। स्कूल, कॉलेजेस, मॉस्क और बाज़ार, हर चीज़ का आराम है। यहाँ से मैं आपको रूफ़ भी दिखा देता हूँ। तो ये टोटल तीन फ्लोर्स हैं। 55 लाख इस घर की डिमांड है, ये निगोशिएबल है। ये एक इसका बाथरूम है। ये फर्स्ट फ्लोर पे, ये सेकंड फ्लोर पे ये एक बाथरूम आपको मिल रहा है और एक बेडरूम भी मिल रहा है। तो आपको सराउंडिंग एरिया भी दिखा देते हैं, आप Contact कर सकते हैं। ये घर हमारे पास है, हम आपको इस घर का विज़िट करा सकते हैं। ये आप सराउंडिंग एरिया देख सकते हैं, पॉपुलेटेड है, हर तरह का आराम है। तो thanks for watching, subscribe ज़रूर करें। Thank you, अल्लाह हाफिज़।